prayagraj में माफिया Atique Ahmed और अशरफ की सरेराह हत्या कर दी गई। हत्या के बाद तीन आरोपियों के नाम सामने आए। हमीरपुर के कुरारा का रहने वाला Sunny Singh, बांदा का निवासी lavlesh tiwari और कासगंज का अरुण। Sunny Singh पश्चिमी उत्तर प्रदेश के gangster Sundar Bhati का गुर्गा बताया जा रहा है। सुंदर भाटी फिलहाल जेल में है। अतीक और अशरफ की हत्या में Jigana Pistol का इस्तेमाल किया गया। कहा जा रहा है कि यह पिस्टल सुंदर भाटी के नेटवर्क के जरिए sunny को मिली थी, लेकिन सवाल यह है कि सुंदर भाटी है कौन? अतीक और अशरफ की हत्या से सुंदर भाटी का क्या कनेक्शन है? आज तक से जुड़े संतोष शर्मा की रिपोर्ट के मुताबिक सुंदर भाटी पर हत्या, हत्या का प्रयास, मारपीट, रंगदारी समेत 60 से ज्यादा मुकदमे हैं। फिलहाल आजीवन कारावास की सजा भुगत रहा है उसे। यह सजा बीते साल हरेंद्र प्रधान की हत्या के आरोप में सुनाई गई थी। सुंदर भाटी लगभग डेढ़ साल पहले Hamirpur Jail में बंद था। इसी जेल में Sunny Singh लूट की एक वारदात को अंजाम देने के बाद पहुंचा था। कहा जाता है कि sunny की दबंगई को देखते हुए सुंदर भाटी ने उसे अपना चेला बना लिया। फिर सुंदर भाटी को Hamirpur Jail से Sonbhadra Jail भेज दिया गया। sunny जेल से छूटकर बाहर आ गया। फिर उसने सुंदर भाटी के गैंग से संपर्क किया। बताया जाता है कि सुंदर भाटी के गैंग के पास ए के फोर्टी सेवन समेत कई खतरनाक हथियार हैं। यही नहीं, सुंदर पंजाब के कई असलहा तस्करों और गैंगस्टर से भी कांटेक्ट में रहा है। हालांकि Sunny Singh के पास से बरामद Jigana Pistol का सुंदर भाटी गैंग से कोई कनेक्शन है या नहीं, पुलिस इस पर कुछ भी नहीं बता रही है। हाँ, अंदर खाने इस बात की जांच जरूर हो रही है कि आखिर Sunny Singh, lavlesh tiwari जैसे मामूली अपराधियों के पास लाखों की कीमत वाली तुर्की की ये पिस्टल कैसे पहुंची। नाम न जाहिर करने की शर्त पर पुलिस के एक बड़े अफसर ने कहा कि उनके संज्ञान में सुंदर भाटी और Atique Ahmed के बीच अदावत की कोई वजह अब तक नहीं मिली है। अब आपको यह भी बता देते हैं कि सुंदर भाटी है कौन। एक वक्त था जब पश्चिमी यूपी में जराइम की दुनिया के सबसे खूंखार लोगों में सुंदर भाटी को गिना जाता था। वह सिर्फ यूपी पुलिस ही नहीं बल्कि दिल्ली और हरियाणा पुलिस के लिए भी एक चैलेंज बन गया था। सुंदर भाटी ग्रेटर नोएडा के गंगोला का रहने वाला है। कभी वह गाजियाबाद के लोनी इलाके के चर्चित गैंगस्टर सतवीर गुज्जर का खास हुआ करता था। अब अपराध का एक एक कनेक्शन समझते जाइएगा। ग्रेटर नोएडा में रिठोरी गांव पड़ता है, यहां रहता था नरेश भाटी। इसकी सतवीर से अच्छी दोस्ती थी। नरेश परिवार वालों की हत्या का बदला लेना चाहता था तो सतवीर उसके काम की चीज था। जैसा कि आमतौर पर होता है, दोस्त का दोस्त दोस्त बन जाता है, वैसा ही कुछ हुआ। सतवीर गुज्जर का दोस्त नरेश भाटी अब सुंदर भाटी का दोस्त बन चुका था। दोस्ती इतनी गहरी कि नरेश और सुंदर की चर्चा यूपी, दिल्ली और हरियाणा के गैंगस्टर्स के बीच मशहूर हो गई। बस फिर क्या, सुंदर भाटी ने नरेश के परिवार वालों का बदला ले लिया। यह दोस्ती जल्द ही दुश्मनी में भी तब्दील हो गई। वजह थी ट्रक यूनियन। दोनों एक ट्रक यूनियन पर कब्जा करना चाहते थे, नरेश भाटी भी और सुंदर भाटी भी। नरेश ख्वाब देख चुका था कि वह इस ट्रक यूनियन के सहारे मुख्य राजनीति का हिस्सा बनेगा। फिर जिला पंचायत अध्यक्ष का चमकीला सपना उसकी आंखों में उतर चुका था।
कभी दोस्त रहा सुंदर भाटी ख्वाब में मुख्य रोड़ा बन गया। गैंग वॉर शुरू हुई, ट्रक यूनियन के अध्यक्षों की हत्या कर दी गई। साल 2003 की बात है, नरेश भाटी का वो सपना पूरा हो गया, वह जिला अध्यक्ष बन गया। पूरे रुआब से जब वह सड़कों पर निकलता तो सुंदर भाटी का जख्म हरा हो जाता। 2003 में ही सुंदर भाटी ने नरेश पर हमला कर दिया। नरेश का गनर और ड्राइवर मारे गए। सुंदर भाटी ने एक साल के अंदर यह दूसरा हमला किया था। दुश्मनी दिनों दिनों और गहरी होती जा रही थी। अब बात करते हैं मार्च 2004 की। नरेश भाटी एक शादी समारोह में शामिल होने के बाद वापस लौट रहा था। सुंदर भाटी घात लगाए बैठा था। हमला किया गया, कई राउंड फायरिंग हुई। नरेश भाटी के साथ उसके दो अन्य साथी भी मारे गए। नरेश भाटी की मौत के बाद उसका गैंग कौन संभालेगा, यह सवाल बहुत दिनों तक जवाब के बगैर नहीं रह पाया। नरेश भाटी का छोटा भाई रामपाल भाटी अब गैंग का सरगना बन गया। पुलिस इन गैंगस्टर्स की जड़ें खोदने में जुटी थी। साल 2006 में पुलिस ने रामपाल का एनकाउंटर कर दिया। अब गैंग आ गया नरेश भाटी के सबसे छोटे भाई रणदीप और भांजे अमित कसाना के हाथों में। रणदीप को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। अमित कसाना के जहन में वो दुश्मनी आज भी जिंदा थी। मामा नरेश भाटी की हत्या से शुरू हुई दुश्मनी। वह सुंदर भाटी से इंतकाम लेना चाहता था। तारीख 18 नवंबर 2011, गाजियाबाद का एक बैंकेट हॉल। अमित कसाना गैंग ने सुंदर भाटी पर हमला कर दिया। दरअसल सुंदर भाटी यहाँ अपने साले की शादी में शामिल होने पहुंचा था। इस हमले में सुंदर भाटी तो बच गया, लेकिन तीन लोगों की मौत हो गई। सुंदर भाटी पुलिस और अपने दुश्मन गैंग से भागता रहा। पुलिस को उसका सुराग मिल गया। साल 2014 में सुंदर भाटी नोएडा से अरेस्ट कर लिया गया। तब से वह यूपी के अलग अलग जेलों में बंद है। फिलहाल वह Sonbhadra Jail में है। आपके लिए तमाम जानकारी जुटाई हमारे साथी हिमांशु ने। मेरा नाम दिव्यांशी सुमराव है। देखते रहिए The Lallantop। बहुत बहुत शुक्रिया।